Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाने वाले हैं redmi note 9 Pro Max। दरअसल ये फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है। कस्टमर ने कहा मैंने रात में इसे चार्जिंग पे लगाया और सुबह चेक किया तो फ़ोन मेरा ऑन नहीं हो पाया। तो हमने इसको पूरा अच्छी तरीके से चेक किया तो ये सी पी यू आई सी इसकी वोल्टेज नहीं बना रही थी। तो हम इसे फटाफट ओपन कर लेते हैं और फिर इसके बाद आ जाते हैं हमारे माइक्रोस्कोप स्क्रीन पे और हमने इसकी शील्ड वगैरह सब काट लेंगे अभी। तो देख लीजिए शील्ड काट चुके हैं हमने। तो सबसे पहले हमें सीपीयू की कटिंग कर लेनी है और हमने बाजू में यूएफएस चिप पे टेप लगा दिया है। अब पेस्ट लगा के आईसी को हीट मार रहे हैं। तो देख लीजिए बस हमारा सीपीयू निकलने ही वाला है, सीपीयू निकल चुका है। तो अभी हमें डीसोल्डरिंग वायर की मदद से अच्छे तरीके से पूरा ग्लू क्लीन कर लेना है और यहाँ पे दो से तीन ट्रैक टूटी हुई है, ये हम बाद में रिपेयर कर लेंगे, पहले अच्छी तरीके से इसे क्लीन कर लेंगे। तो ये हो चुका है हमारा क्लीन। अभी हम यहाँ से दो जंपर मार के इसे यहीं पे राउंड करके रख देंगे और ये यूबी ग्लू की मदद से इसे सुखा देंगे। तो इससे होगा ये कि हमारा जो पॉइंट है वो हिलेंगे नहीं। तो अब हम प्रोसेसर साफ़ कर लेते हैं पूरे अच्छे तरीके से, चारों कोने भी साफ़ कर लेते हैं ये। तो देख लीजिए हमारा प्रोसेसर अच्छे तरीके से साफ़ हो चुका है। अभी हम इसे रिबॉल कर लेंगे। ये देख लीजिए ये हमने तीन बार में रिबॉल किया है, तो बॉल जब जाके इक्वल बनते हैं। तो चलिए सीपीयू फटाफट फिट करते हैं और मदरबोर्ड में लगा के चेक करते हैं कि हमारा फ़ोन चालू हुआ है कि नहीं हुआ। तो देख लीजिए बस हमारा प्रोसेसर जो है बस फिट होने ही वाला है। तो वीडियो में अंत तक के बने ज़रूर रहिए। तो देख लीजिए हमारे सीपीयू से पेस्ट बाहर आ चुका है। तो अभी हम बोर्ड को फटाफट ठंडा कर लेते हैं, प्रोसेसर बैठ चुका है हमारा और चेक करते हैं। तो अगर आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए डालना है तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। देख लीजिए फाइनली गाइस हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। अगर आपको ऐसा लगता है हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो आप चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए। चलिए अब मिलेंगे आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye.